तो बस मेरा बताए होगा यह एक चुटकी पाउडर रोजाना खा लीजे रात को सोने से पहले मैं आपको ट्रस्ट दलाती हूँ 101 पसंड की आपका बेली एरिया बिलकुल फ्लाटन हो जाएगा यह इतना effectively आपके बेली फैट पर काम करेगा और साथ में आपके overall weight को भी बहुत अच्छे से manage करेगा इतना ही नहीं आज जो मैं इसमें ingredient यूज कर रही हूँ वो सिरफ मौत को छोड़कर आपके पूरे शरीर की हर बिमारी का इलाज कर सकता है यह आईयोवेद में भी इस बात का जिकर है जो वो चीज है उसके इतने सारे फायदे हैं तो देरीक इस बात की वीडियो बहुत इंट्रॉस्टिंग होने वाला है बनाना बहुत असान है, किचन में हमारे ऐसे मसाले होते हैं जिनका यूज हमें सही तरीके से पता नहीं होता जिसके वरिज़े हमारा फैट बढ़ता है और हम बहार की बहुत ना की पतले होने की मेडिसिन्स या कोई ना कोई पाउडर खाना स्टार्ट कर देते हैं जो अल्टीमेटली कुछ लॉंग टाइम बाद हमारा वेट और गेंड कर देती है है ना और हमारे लिए एफेक्टिव भी नहीं होती, साइड एफेट्स भी होते हैं लेकिन किचन में रखी हुई नाच्रोल चीज आपके बिली फैट को ऐसे गायप कर देगी आपको बहुत ही अच्छा डाइट प्लान मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि आगर आप 15 दिन में 15 किलो या 10 किलो वजन कम करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ही एफेक्टिव मैंने डाइट प्लान बताया है कि सुबा से रात तक आपको क्या खाना चाहिए और क्या उसके बेनेफिट है उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगे आप वो डाइट प्लान भी फॉलो कर सकते हैं तो चलिए इसी हसी खुशी से आगे बढ़ते हैं और वीडियो शुरू करते हैं अब इस रमीडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या लेना है कलॉण जी के बीच तो मैं इसमें तीन चमश एट कर लूँगी यहाँ पर मैंने थ्री स्पून एट कर लिया है कलॉण जी के बहुत जादा फाइदे हैं अगर आप वेट लूज करना चाहते हैं यह आपके बॉडी में जो स्टोर फैट है उसको बहुत अच्छे से खतम करती है कलॉण जी में आइरन, सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम और फाइबर बहुत जादा होता है यह amino acid और protein से भी भरी होती है जो आपके body के लिए बहुत जादा effective है जिन लोगों को diabetes है उनको कलॉण जी का सुभा खाली पेट जरूर सेवन करना चाहिए क्योंकि इससे उनके diabetes जड़ से खतम हो जाती है यह आपके पाचन तंद्रों को अच्छा करती है अगर आपको बहुत ज़्यादा acidity बनती है पेट फूरनी की समस्या है या फिर जलन या constipation की समस्या है तो वो सब दूर हो जाएगी इसके साथ अगर आपके face पे pimples, acne बहुत जादा रहते हैं तो वो इससे निकलने बंद हो जाएगे क्योंकि यह आपके blood को purify करती है कलॉंजी का इस्तमाल अगर आप कुछ लंबे समय तक करते हैं तो यह आपके mind को sharp करती है इतना ही नहीं अगर आपको बहुत पुराना जोड़ों का दर्द, गठिया, arthritis है तो उसको भी जड़ से खतम करती है इसके साथ अगर आप गंजे बन के शिकार हो रहे हैं आपके सर पे बाल नहीं आ रहे तो वो problem भी इससे solve हो जाएगी मतलब आपके पूरे overall body के लिए बहुत अच्छा है आपके body में जितना भी extra fat store हो चुका है जम चुका है उसको बहुत अच्छे तरीके से यह melt करती है ठीक है अब हम क्या करेंगे इसमें अपना दूसरा ingredient आड़ करेंगे अच्छे से सुखा लेना है जब इसके बीच सूख जाएंगे तब आपको इस्तमाल करना है मैंने अपना दूसरा ingredient इसमें आड़ करा है lemon लेमन क्या करता है आपके body को अंदर से cleanse करता है आपके body में जितना भी store fat है जितनी भी गंद की है इसको अच्छे से निकालता है और इसके साथ-साथ आपकी skin को बहुत अच्छा रखता है आपके overall body के लिए बहुत अच्छा होता है, digestion बहुत अच्छा से boost करता है तो मैं इसको maximum 3 दिन के लिए धूप में रखूंगी जब आप धूप में रखेंगे इसको तो यह बिल्कु सूख जाएंगे दाने बिल्कु सूख चुके होंगे और अब आपको जानना है इसको लेने का सही तरीका यह इतने से बीज जो आप लेंगे यही आपके पेट पे जमाज चरबी को बहुत अच्छा तरीके से पिग लाएंगे आपके fat को कट करेंगे आपको लगर होगा इतने से बीज में क्या ताकत है लेकिन अगर आप इसको लगातार एक महीना लेंगे तो आपको इसका बेनेफिट आपको खुद पर खुद मिल जाएगा अब मैं आपसे शेयर करती हूं सेकेंड रिमेडी को कैसे बनाना है और कैसे इंटेक करना है इसके लिए अब हम कलॉँजी को मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे प rugged powder form अंवर्ड कर लेंगे तो यहां पर मैं three spoon add कर लूंगी grinder में यहां है मेरे three spoon अट कर लिए अब इसको मैं ग्राइंड करके इसका powder बना लूंगी अब आप देख सकते हैं, मैंने इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है तो चली इसको उपन करके देख लेते हैं आप देख सकते हैं, इस पाउडर फॉर्म में कनवर्ट हो गया है देखे, जितनी quantity में आपको हर चीज की बतारी हो, सिरफ आपने उतनी ही लेनी है क्योंकि अगर किसी भी चीज को जुर्व से जादा मातरा में खाया जाए तो वो हमारे शरीर के लिए नुकसान दायक हो सकती है इससे जादा quantity आपने इसकी बिल्कुल भी intake नहीं करनी है इतनी quantity आप इसमें आड़ कर देंगे, ग्लास में इसके बाद इतने साइस का lemon हम इसमें पूरा squeeze करेंगे squeeze करने के बाद lemon हम इसमें एक ग्लास गरम पानी डालेंगे और इसको चाय की तरह sip-sip करके पीएंगे अब जानेते हैं इसको पीने का सही समय क्या है जब आप सुबा उठते हैं खाली पे तब आपको इसको एक ग्लास पीना है और इसके एक घंटे बाद ही आपको कोई भी breakfast या आपको कोई भी जो भी आपने कोई दवाई लीनी हो या कुछ भी अगर आपने इंटेक करना है वो एक घंटे बाद ही करना है जो आपको मेरे पहला method बताया था उसमें भी same process है कि जब आप 3-4 दाने ले रहे हैं गुर्गुरे पानी के साथ आपको इसको लेना है तो भी आपने एक घंटे बाद ही कुछ खाना है तो एक महीना आप ये ले एक महीना आप वो लेकर देखें दोनों रेमिटी लेकर देखें और उसके बाद आपके शरीर पर आने वाला बदलाव मुझसे जरूर शेर करें कमेंट के थूँ इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये ड्रिंक आपका रेडी है जिसको आपने सुभा खाली पेट पीना है अगर आपकी एज 16 एयर्स की है या फिस 60 एयर्स की है तो भी आप इसको इंटेक कर सकते हैं बॉइज और भी यूज कर सकते हैं कोई mandatory नहीं कि especially girls के लिए है और especially आपके बिली फाट को बहुत अच्छे से टार्गेट करेगी trust me या आपके इंच लूज करेगी overall body में जहां भी fat है उसको ये cut करेगा बहुत अच्छे तरीके से drink बहुत जादा effective है तो चलिए अब मैं इसको पी कर दिखाती हूँ झाल झाल